तो अक्सर ऐसा होता है कि हम नया मटका जब लाते हैं, थोड़े दिन तो वो ठंडा पानी देता है, उसके बाद नहीं देता है वो ठंडा पानी। लेकिन आज मैं आपको नए मटके को लाने के लिए नहीं कहूंगी, जो पुराना मटका होता है ना, उसी को ही हम यूज करेंगे। अक्सर जब गर्मियां होती हैं तो सारे लोग घर में यही कहते हैं, ठंडा पानी दो, ठंडा पानी दो, फ्रिज का ठंडा पानी दो। बार बार हम बॉटल्स भरते हैं, जग भरते हैं, फ्रिज में रखते हैं, फिर निकालते हैं। सब लोग जब पी कर बाहर ही रख देते हैं, फिर उसे वापस भरना होता है, फिर रखना होता है, तभी जाके सबको ठंडा पानी मिल पाता है। क्यों ना हम मटके में ऐसा कर दें कि जिससे उसमें पानी फ्रिज से ज़्यादा बेहतर मीठा ठंडा पानी मिले। तो चलिए सबसे पहले उस पुराने मटके को लेते हैं और पुराने मटके को साफ करते हैं। अब साफ किससे करेंगे? देखिए मैंने लिया थोड़ा सा नमक। उसे क्या करना है, बाहर से स्कॉच ब्रश या रेत मार्क जो होता है ना, बस उस पर थोड़ा सा नमक रखिए और पूरे मटके को बाहर से साफ कर लीजिए। मटके के अंदर जो मिट्टी का बर्तन होता है उसके अंदर ना बारीक वाले होल्स होते हैं। आप जब नया मटका पानी से भरते हो तो आपको उसकी आवाज़ आती है, इस बात को आप ज़रूर गौर कीजिए। तो वो जो होल्स होते हैं ना, पुराना होते ही वो बंद हो जाते हैं। तो आज उसके होल्स खोलेंगे। होल्स खोलने से होगा ये कि मटके को ना अच्छे से बाहर और अंदर हवा मिलेगी। तो सबसे पहले उसे साफ कर लेते हैं और साफ करने के बाद आपको थोड़ा सा नमक मटके के अंदर भी डालना है। अब ध्यान से समझिए, जो नमक है हमें मटके के अंदर डालना है, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर छोड़ देना है, लेकिन जो बाहर का साइड है मटके का, बस उसे ही रगड़ के साफ करना है, अंदर बिल्कुल भी हाथ नहीं डालना है आपको। ये छोटी सी ट्रिक है, जरूर फॉलो करना। जब आप मटके को बहुत अच्छे से साफ कर लो तो अच्छे से उसे वॉश भी कर लो। और जो अंदर हमने नमक और थोड़ा पानी डाल दिया था उसे अच्छे से मिक्स कीजिए चारों तरफ, जिससे अंदर से होल्स खुल जाएं नमक की वजह से, और उसे तीन चार बार पानी से वॉश कर लीजिए। जब ये मटका बाहर से धुल जाएगा, मतलब अच्छे से साफ हो जाएगा नमक से, तो उसके पोर्स खुलेंगे, है ना। अंदर से जब वो मटके में हमने नमक डाला है उसे हम वॉश करेंगे तो उसके भी पोर्स खुलेंगे, मतलब ये मटका पूरी तरीके से तैयार हो गया ठंडा होने के लिए। अब इसे फ्रिज की तरह ठंडा कैसे करें, तो चलिए आज मैं आपको एक और ट्रिक बताती हूँ। गर्मियों में हम अक्सर कूलर यूज करते हैं और कूलर के पैड्स भी चेंज करते हैं। क्यों पैड्स चेंज करते हैं? क्योंकि पैड्स पर जो पानी गिरता है वही ठंडक देता है हमें। तो आज हम उन्हीं पैड्स को यूज करेंगे। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा, कूलर के इन पैड्स को हमें गीला करना होगा, अच्छे से भीग जाएं। भिगाना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये मूव करेंगे, मतलब सॉफ्ट हो जाएंगे। अब गीला करने के बाद हमें क्या करना होगा, किसी की मदद लेनी होगी। ऊपर और नीचे आपको एक रस्सी से, डोरी से बांधना होगा, जिससे वो वहां पर फिक्स हो जाए। और ये देखिए कितनी बढ़िया जाली है ना, मतलब उसमें होल्स इतने बढ़िया खुले हैं कि आराम से आपका मटका इतना ठंडा हो जाएगा कि मतलब यकीन नहीं आएगा आपको कि क्या हो गया है सबको, क्यों फ्रिज का पानी नहीं पी रहे, क्यों सब मटके के पानी को पसंद कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको देख रहे हैं आप, दोनों तरफ जब डोरी आप लगा देते हो तो बीच में आपको थोड़ी सी जगह बच जाती है। जैसे मेरे मटके में तो ये बच रही है, तो मैंने क्या किया, आधे पैड को काट लिया है, एक पैड को आधा कर लिया, उस आधे पैड को कट करके मैंने इसके अंदर जोड़ दिया है। अब चारों तरफ जो थ्रेड होता है ना, सुई धागे वाला, जिससे हम सिलाई मशीन में यूज करते हैं, उसी धागे से सब तरफ से रोल कर देना है। मतलब ये ऑलमोस्ट सब जगह फिक्स हो गया। बाकी जो कूलर के पैड का डेढ़ पार्ट बचा है उसको हम अच्छे से रख देंगे किसी अच्छी जगह पे, तो नेक्स्ट ईयर भी हमें काम आएगा। तो यही हमें ट्रिक करनी है। मतलब नमक से हमने दोनों तरफ से मटके के पोर्स खोल दिए, मटके को साफ कर दिया। अब आपने वो पैड लगा दिया कूलर वाला। अब आपको करना क्या है, इसमें साफ पानी, जो पीने वाला जो पानी होता है, उससे आप मटके को भर दीजिए। भरने के बाद आप दो घंटे बाद आप देखेंगे, आप इतना ठंडा पानी पी सकेंगे कि बस मैं बता ही नहीं सकती। ये ट्रिक मैं अपने लिए तो कर ही रही हूँ, आपको भी ये ट्रिक बहुत पसंद आएगी। जरूर यूज कीजिए और जरूर फॉलो कीजिए। बच्चों, कैसी लगी ये ट्रिक, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। एक और बात, एक दो दिन में इस पैड को आपको हल्का गीला करना बहुत जरूरी है। इसे आप जितना ड्राई रखेंगे तो उतना ठंडा नहीं होगा। इसे गीला करते रहिए, बार बार नहीं, मतलब दिन में एक आध बार आप गीला कर देंगे ना तो बस जरूरत से ज्यादा ठंडा हो जाएगा पानी। पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए।